नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ईद के लिए बढ़िया सी sheer khurma। अब देखिए, हमारे इधर ना तरह तरह की मिठाइयाँ मिलती है और ये ईद पर बनाई जाती है sheer khurma, तो मिठाइयाँ तो हम सभी बनाते रहते हैं। कभी-कभी ये भी खाइए sheer khurma, ये इतनी ज़बरदस्त लगती है, ये सेवइयाँ से बनाई जाती है। चलिए शुरू करते हैं, मज़ा ही आ जाएगा आपको इसे खाकर। उसके लिए देखिए मैंने गैस को ऑन कर लिया और एक कढ़ाई रख दी है। इस पर मैं डाल रही हूँ 500 एम एल दूध। अब देखिए जो दूध आपके घर पे आता है पैकेट वाला है, कोई भी आप वो ले सकते हैं। इसमें से देखिए हम आधा कप जितना डाल देंगे ये वाली कप में। इसमें मैंने डाल दिया सबसे पहले 2 चम्मच मिल्क पाउडर और इसके अंदर मैंने इसमें से आधा कप दूध इसके अंदर डाल दिया। इसके अंदर मैंने केसर के धागे भी डाल दिए हैं 5 से 6, और ये अच्छे से मिला लेंगे। तो ये मिल्क पाउडर वाला दूध हमारा तैयार है, इसे हम साइड में रख देंगे। और ये जो कढ़ाई में दूध है ना, इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप चीनी। आप अपने स्वाद के अनुसार जितना आपको मीठा पसंद है उस हिसाब से डालना और दूध को उबाल आने तक पकाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध में अच्छा खासा उबाल आ रहा है, तो अच्छे से इसे मिक्स करना है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेना है, बिल्कुल धीमी आंच पर इसे पकने देना है। दूसरी तरफ मैंने दूसरे गैस को ऑन कर लिया, एक कढ़ाई रख दी और इसमें मैं डाल रही हूँ घी। देखिए घी ही इस्तेमाल करना sheer khurma में। एक चम्मच घी डाल दिया, जैसे वो गर्म हो जाए तो 5 से 6 खजूर यानी कि डेट्स, इसके बीज निकाल कर, इसके अंदर की जो सीड है वो निकाल कर इसे टुकड़ों में काट लिया और इसे 1 मिनट तक भून लिया। उसके बाद 6 से 7 टुकड़े अखरोट के, 5 से 6 बादाम को बीच से काट कर और 2 चम्मच चिरौंजी, ये भी सारी चीज़ें मैंने डाल दी। आप पिस्ता वगैरह भी डाल सकते हैं। इसे भी आपको अच्छे से भूनना है। लगभग इन सभी चीज़ों को धीमी आंच पर 3 से 4 मिनट के लिए भूनें, बिल्कुल लो फ्लेम, नहीं तो ये सारी चीज़ें जल सकती है। उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल ले। बचे हुए घी में आपको डाल देनी है 1 कप ये भुनी हुई सेवइयाँ। अब देखिए सेवइयाँ एक नहीं भुनी हुई भी आती है सफ़ेद कलर की, वो मत लेना, भुनी हुई सेवइयाँ लेना। और इसे भी धीमी आंच पर आपको 2 से 3 मिनट के लिए भूनना है। उसके बाद इसे भी प्लेट में निकाल लेना है। अब ये दूध को पकते हुए भी समय हो गया है, तो अब इसके अंदर हम डालेंगे ये मिल्क पाउडर वाला दूध जो हमने पहले से ही बना के रखा था। अच्छे से मिक्स कर ले। अब ये भुनी हुई सेवइयाँ इसके अंदर डाल दे। अच्छे से मिक्स करते हुए इसे पकाते जाना है। लगभग इसे 3 से 4 मिनट तक पकाना है। देख सकते हैं कितना बढ़िया से ये पक रही है, मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ। अब इसके अंदर ये जो भुने हुए हमने ड्राई फ्रूट, खजूर ये ना वो डाल देना, थोड़े से बचा के रखना, हम ऊपर से डालेंगे। और अब इसे तकरीबन और पकाना है 4 से 5 मिनट के लिए।
तो बीच बीच में मिक्स करते रहना और इसे पका लेना। यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन तीन मिनट हुए हैं। तो इसके अंदर मैंने एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर डाल दिया, काफ़ी अच्छा स्वाद आता है इससे। अच्छे से मिक्स करते रहो, इसे पकाते रहें। अब ये ना ठंडा होने के बाद भी और भी गाढ़ा हो जाता है, देख सकते हैं इस तरह से। तो बस उस स्टेज पर गैस को बंद कर लेना क्योंकि ये ठंडा होगा। बाहर रख कर ही ठंडा करना, फिर फ्रिज में रख कर भी आप ठंडा कर सकते हैं क्योंकि ये ठंडा ठंडा sheer khurma खाने में बहुत बढ़िया लगता है। देखिए एकदम बढ़िया से तैयार है हमारा ईद के लिए sheer khurma. अब जो हमने ये बचा के रखे थे ना ड्राई फ्रूट्स और खजूर भुने हुए, बस ऊपर से वो डाल दीजिए, तैयार है ये बढ़िया सा sheer khurma. सच बता रही हूँ, खाने में इतना ज़बरदस्त लगता है ना। अलग अलग तरह तरह की मिठाइयाँ तो खाते ही है, कभी ये भी ट्राई करना। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.